Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. यहाँ मैं बात करती हूँ हेल्थ की, इंस्पिरेशंस की एंड लाइफस्टाइल की। आज मैं बात करूँगी कि आपको अगर migraine की प्रॉब्लम है या फिर आपको हमेशा Headache रहता है, Headache की प्रॉब्लम है, तो ऐसी कंडीशन में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रख करके आप इन सारी चीज़ों से बच सकते हैं। अगर आपको Headache या migraine है तो इसमें आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, इसी के बारे में बात करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Headache होना एक आम प्रॉब्लम है, बट अगर ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, मीन्स अगर आपको ज़्यादा Headache रहता है तो ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर की एडवाइस लेनी होगी, आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना होगा, आपको अपने चेकअप्स करवाते रहना है और आपको डॉक्टर की एडवाइस को फॉलो करते रहना है। migraine या Headache में योगा इज़ द बेस्ट. आप योगा अगर अपनाएंगे तो इससे आपको पॉजिटिव रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा देर योगा नहीं कर सकते हैं तो एटलीस्ट आप मॉर्निंग में उठकर खुले आसमान के नीचे बैठिए, आप फ्रेश एयर को फील करिए, आप डीप ब्रीथ लीजिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। नींद का पूरा होना भी इम्पॉर्टेंट है। अगर आपको Headache रहता है या आपको migraine की प्रॉब्लम है तो आपको अपनी नींद जो है वो कंप्लीट करनी है। अगर आपकी नींद कंप्लीट नहीं हुई तो फिर आपको migraine की जो प्रॉब्लम है ये बढ़ सकती है या फिर आपको Headache हो सकता है। इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका जो नींद है वो कंप्लीट हो, आपको अपनी एट आवर की नींद जो है वो कंप्लीट करनी है। इसके अलावा आपको अपने खाने पीने का भी ध्यान देना है। आपको बाहर का जितना हो सके कम खाइए, आप पैक्ड फूड मत खाइए। पैक्ड फूड जो है वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल हैं। तो आप अपने खाने में विटामिन बी, विटामिन डी को इंक्लूड कीजिए। इसके अलावा मैग्नीशियम को भी आप अपने खाने में ज़रूर इंक्लूड करिए। अगर आप अपने खाने पीने का ध्यान रखते हैं, अगर आप अच्छा और फ्रेश खाना खाते हैं तो इससे भी आपकी हेल्थ पर असर पड़ेगा, इससे भी migraine और Headache से आप बच सकते हैं, क्योंकि जो पैक्ड फूड होता है यही सारी बीमारियों की जड़ है। अगर आप खाली पेट टी या कॉफ़ी पीते हैं तो इससे भी आपका Headache हो सकता है, क्योंकि खाली पेट जब हम टी या कॉफ़ी पीते हैं तो ये हमारे डाइजेशन सिस्टम पर असर डालता है और जब हमारा डाइजेशन सिस्टम ठीक नहीं रहता है तो हमें Headache भी हो सकता है। तो आपको अपने जो डाइजेशन सिस्टम है इसको ठीक रखना है और इसको ठीक रखने के लिए आपको खाली पेट ना तो टी लेना है और ना ही कॉफ़ी लेना है। आप जब भी टी या कॉफ़ी लेने वाले हों तो उसके पहले आप ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर खाएँ। अगर आप अब चाहते हैं कि आपका डाइजेशन सिस्टम ठीक चले तो आपको वाटर इनटेक करना है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा वाटर पियेंगे तो आपका डाइजेशन सिस्टम जो है वो सही चलेगा और जब आपका डाइजेशन सिस्टम सही चलेगा तो आपको Headache की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। इसलिए पूरे दिन आप वाटर पीते रहिए। आपको ये खास ध्यान रखना है कि आपके अंदर वाटर की कमी ना होने पाए, क्योंकि जैसे ही वाटर कम होगा आपको Headache की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। ज़्यादा देर कंप्यूटर पे काम करने से या फिर बहुत ज़्यादा मोबाइल यूज़ करने से, ज़्यादा टीवी देखने से भी इस पर फ़र्क पड़ता है।
इससे भी आपको थोड़ा सा दूरी बना के रखना होगा। ये थोड़ा मुश्किल है बट ये आपको करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको हेडेक ना हो या फिर आप चाहते हैं कि आपको migraine की जो प्रॉब्लम है वो भी कम हो या ख़त्म हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको इन सारी चीज़ों को अभी यूज़ जो है वो कम करना होगा। आप जब सोने जाने लगें तो उसके आधे एक घंटे पहले ही आपको इन सारी चीज़ों से डिस्टेंस बना लेना है। इससे आपको हेडेक की प्रॉब्लम भी नहीं होगी और आपको नींद भी अच्छी आएगी। क्योंकि टीवी, मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर, इनसे जो रेडिएशन निकलता है ये हमारे लिए बहुत हार्मफुल हैं। इसलिए अगर आपको हेडेक की प्रॉब्लम है तो आप इनसे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिए या कंटिन्यू आप इस पर मत लगे रहिए, थोड़ा सा ब्रेक ज़रूर से ज़रूर लें। हेडेक होने का सबसे बड़ा रीज़न होता है स्ट्रेस, इसलिए आपको स्ट्रेस से भी बचना है। आपको स्ट्रेस से दूर रहने के लिए आप वो काम करिए जिससे आपका स्ट्रेस जो है वो कम हो या जिसमें आपको रिलीफ मिले। आप अपने काम के अलावा भी थोड़े टाइम आप कहीं और अपने दिमाग को लगाइए जिससे आपका दिमाग जो है वो थोड़ा फ्रेश फील करे और आपको स्ट्रेस भी ना हो। इसलिए आप अपने दिमाग पर बहुत ज़्यादा प्रेशर मत डालिए, बहुत ज़्यादा टेंस मत रहिए। अगर आप ज़्यादा टेंस रहेंगे तो इससे आपका हेडेक या आपकी migraine की प्रॉब्लम जो है ये बढ़ सकती है। अपना एक रूटीन बनाइए और उस रूटीन को आप फॉलो कीजिए। अगर आप किसी रूटीन को फॉलो नहीं करते, मीन्स आपके खाने का कोई टाइम नहीं है, आपके सोने का कोई टाइम नहीं है, आपके काम करने का कोई टाइम नहीं है, तो इससे भी आपकी लाइफ स्टाइल जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है आपकी लाइफ स्टाइल पर और इससे आपको हेडेक या migraine की प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा हो सकती है या आप इसके शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको अपना रूटीन जो है उसे बनाना है और उसको फॉलो करना है। अगर आपका कोई रूटीन है, आप उसे फॉलो भी करते हैं बट कभी-कभी वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो ये भी एक वजह होती है आपके हेडेक होने की। अगर आपको हेडेक नहीं है फिर भी आपको वीक में 2 टाइम्स ऑयलिंग करनी है, अपने हेड पे मसाज करना है। आपको हेडेक हो तो आप अपनी बॉडी को रेस्ट दीजिए और आप किसी शांत और डार्क प्लेस पर रहिए जिससे आपका जो हेडेक है वो और ना बढ़े और आपको थोड़ा सा रिलीफ मिल सके। ज़्यादा वर्कलोड लेने से या ज़्यादा काम करने से भी हमारी हेल्थ पर असर पड़ता है। अगर आपने ज़्यादा वर्कलोड ले लिया या फिर आपने ज़्यादा काम कर लिया, आपके ऊपर वर्क का प्रेशर ज़्यादा हुआ, तो इससे भी हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है। ज़्यादा देर खाली पेट रहने से भी आपको हेडेक हो सकता है, इसलिए आपको खाली पेट नहीं रहना है। आपको पूरे दिन में हर दो-दो घंटे पर कुछ ना कुछ आपको खाते रहना है। अगर हर दो-दो घंटे पे आप कुछ ना कुछ खाते रहेंगे तो एक तो आपको एनर्जी मिलेगी और दूसरा आप हेडेक से भी बच सकते हैं। हेडेक होने पर आपको ऑयलिंग करनी है। आप गर्म तेल से मसाज कर सकते हैं अपने हेड पे, बट अगर गर्मी है तो आप ठंडे तेल से अपने हेड पे मसाज करिए।
इसके अलावा आप सिकाई भी कर सकते हैं। ठंड के मौसम में आप किसी गर्म चीज़ से सिकाई कर सकते हैं और गर्मी के मौसम में आप आइस पैक से भी सिकाई कर सकते हैं। ज़्यादा नॉइज़ वाले प्लेस पर भी आपको नहीं रहना है। ऐसे प्लेस से अगर आप दूर जाते हैं, आप थोड़ी देर अपने आप को रेस्ट देते हैं तो आपको हेडेक में रिलीफ मिले। हेडेक होने का कोई एक रीज़न नहीं होता है, कई रीज़न होते हैं हेडेक के। और migraine जो है ये भी जेनेटिक होता है। अगर आपकी फैमिली में किसी को migraine है तो मे बी ये आपको हो या इन फ्यूचर ये आपको हो सकता है। अगर आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आप migraine से बच सकते हैं, हेडेक से बच सकते हैं या फिर इसमें आपको रिलीफ मिल सकता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।